दोस्तों, फलों में पका हुआ केला तो आप सभी अक्सर ही खाते होंगे, लेकिन आज मैं आपसे पके केलों के सेवन करने से मिलने वाले फायदों के साथ साथ कच्चे केले खाने से भी क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं वो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। नमस्कार साथियों, DIVINE HEALTH पर आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं या मेरा वीडियो आपने पहली बार देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि सेहत और बचाव से संबंधित ऐसी ही छोटी बड़ी जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो मेरे अच्छे लगते हैं तो एक लाइक आप जरूर करें, उससे मुझे भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिलेगा और मैं ऐसे ही वीडियोज़ आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। दोस्तों, केला एक ऐसा फल है जिसके पेड़ की भी पूजा की जाती है। केले के तनों की छाल का भी उपयोग किया जाता है। तरह-तरह से आज के समय में इसका उपयोग होने लगा है। साथ ही केले के फूलों की भी सब्जी लोगों द्वारा खाई जाती है और साथ ही केले के फलों का सेवन तो होता ही है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि केला एक ऐसा फल है जिसके सभी भागों का उपयोग लगभग होता है और बहुत ही फायदेमंद होते हैं ये सभी चीज़ें। लेकिन आज मैं आपसे केले के फल के बारे में बात करने वाली हूँ। बाकी पार्ट्स में से हमें क्या बेनिफिट मिलते हैं और उनको कैसे हम यूज़ करते हैं, इसके लिए मैं बाद में बात करूंगी। पर आज हम कच्चा केला और पका केला दोनों केलों को हम जब सेवन करते हैं तो हमें क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट मिल सकते हैं, आज मैं उसी के बारे में आपसे चर्चा करूंगी। दोस्तों, केला एक ऐसा फल है जो हर सीजन में पाया जाता है और लगभग अफोर्डेबल होता है, हर कोई इसे खरीद सकता है और खा भी सकता है। लेकिन आज मैं आपसे इस फल के उस कुछ बेहतरीन फायदों के बारे में बताने वाली हूँ। और ये फल ऐसा है कि अक्सर हम छोटे बच्चों से लेकर के बुजुर्गों तक हम इसे आसानी से देते हैं और इसको खाने से कई फायदे मिलते हैं, जैसे कि पाचन सही रहता है, शरीर को पोषण भी देता है। लेकिन कच्चे केले का सेवन ज़्यादातर लोग नहीं करते हैं, जबकि कच्चा केला भी उतना ही फायदेमंद होता है जितना कि पका हुआ केला। कच्चे केले का लोग कभी-कभार सब्जी, chips या भरता बना करके खा लेते हैं। अन्य सब्जियों की तुलना में कच्चे केले का सब्जी का सेवन भी बहुत कम ही लोग करते हैं। दोस्तों, कच्चे केले को आपने किस तरह से अभी तक में यूज़ किया है, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। यूँ तो सभी फल बहुत पौष्टिक और सेहतमंद होते हैं, लेकिन आइए हम जानते हैं कि इस केले में कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे सेहत को बहुत मजबूती देते हैं, उसे मेंटेन रखते हैं। कच्चे और पके केले में potassium, vitamin C, dietary fibres, magnesium, phytonutrients, iron, phosphorus, starch, zinc, calcium, folate, copper, manganese, carbohydrate सहित बहुत सारे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तो आइए जानते हैं कि इतने सारे पोषक तत्वों से भरे इस केले को खाने से हमें क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। तो पहले बात करते हैं पके केले को खाने से हमें क्या-क्या सेहत के फायदे हो सकते हैं।
केला खाने से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। केले में एक ट्रिप्टोफैन नाम का कंपोनेंट पाया जाता है, जो मूड को सुधारने में मदद करता है, साथ ही बॉडी को हेल्दी रखने में भी केला रामबाण की तरह काम करता है। यह हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी दुरुस्त रखता है। केला पाचन के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। हेल्थ एक्सपर्ट का कहना है कि केले में मिलने वाला स्टार्च पाचन तंत्र को दुरुस्त रखता है। यह गुड बैक्टीरिया को बढ़ाता है। यह फल एंटी एसिड फल भी होता है। सीने में जलन होने की समस्या होने पर इसका सेवन काफ़ी फायदेमंद होता है। साथ ही केले में घुलनशील फाइबर पाए जाते हैं, जो आंतों के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। ये फाइबर आंतों में जाकर के मल को नरम बनाता है, जिससे मल त्याग करने में आसानी होती है और सुबह खाली पेट केले का नियमित सेवन करने से कब्ज की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। केले का सेवन करने से हमें वजन घटाने में भी काफ़ी मदद मिल सकती है, क्योंकि अगर हमारा वजन बढ़ गया है तो केला हमारे लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकता है। केला वजन घटाने में भी बहुत मददगार होता है। ये केला अगर आपका वजन बढ़ गया है और आप उसे कम करने का प्रयास कर रहे हैं तो केला आपकी इस कोशिश में काफ़ी मदद कर सकता है। केला फाइबर का अच्छा स्रोत होता है, यह स्टार्च से भी भरपूर होता है। ब्रेकफास्ट में अगर हम केला खाते हैं तो हमें खाने से देर तक भूख नहीं लगती है और वजन कंट्रोल में भी काफ़ी हद तक मदद मिलती है। केले को हम एनर्जी का पावर हाउस भी कह सकते हैं। अगर आप केले का सेवन रोज करते हैं तो आप हमेशा एनर्जी से भरपूर रहते हैं। केले में तीन नेचुरल शुगर, सुक्रोज, फ्रुक्टोज और ग्लूकोज पाई जाती है, जो, जो बॉडी को फैट फ्री और कोलेस्ट्रॉल फ्री रखकर एनर्जी देती है। यही कारण है कि एथलीट और स्पोर्ट्स पर्सन खेल के दौरान एनर्जी के लिए केले का ज़्यादा सेवन करते हैं। केला हार्ट को भी हेल्दी रखने में काफ़ी मदद कर सकता है, क्योंकि केले में पोटेशियम और मैग्नीशियम काफ़ी अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। ये हार्ट को अच्छे से ख्याल रखता है और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने में मदद करता है। साथ ही केले में मौजूद पैक्टिन ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करने में हेल्प करता है। केले में मौजूद मैग्नीशियम मांसपेशियों को आराम दिलाता है और दर्द से भी राहत देने में मदद करता है। तो साथियों, ये थे पके केले खाने के फायदे। अगर हम केले का रोज सेवन करते हैं तो इस तरीके से वो हमें इन छोटी-छोटी समस्याओं से छुटकारा दिलाने में मदद कर सकता है और हमें स्वस्थ रहने के लिए भी काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। तो आइए अब बात करते हैं कि कच्चा केला खाने से हमें क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं। साथियों, कच्चा केला भी हमारे हार्ट को लंबे समय तक हेल्दी रखता है और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, क्योंकि इसमें भी पोटेशियम और मैग्नीशियम बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं।
कच्चा केला भी डायबिटीज़ के मरीजों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और ये किसी रामबाण से कम नहीं है। ये एक ऐसी हरी सब्जी है जो शुगर कंट्रोल करने का बेहद ही आसान और कारगर तरीका है। कच्चे केले में ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी कम होता है और इसे खाने के बाद इंसुलिन हार्मोन धीरे-धीरे रिलीज होता है। तो आप कच्चे केले को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें और अपनी डायबिटीज़ को भी कंट्रोल में रखें। आप इसे सलाद के साथ मिला करके खा सकते हैं या कच्चे केले के पतले पतले स्लाइसेस करके थोड़ा सा सेक करके नमक और चाट मसाला डाल करके इसे आप स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अगर आपको इस नाश्ते की रेसिपी जाननी है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ, मैं वीडियो बनाकर आपके लिए ज़रूर शेयर करूँगी। यकीन मानिए ये डिश बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी होती है। इस तरीके से कच्चे केले को खाना मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है, खास करके मेरे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। वो मांग मांग कर खाते हैं और मैं कच्चा केला तरह तरीके से यूज़ करती रहती हूँ और इसके बेनिफिट भी अपने परिवार को देती रहती हूँ। अगर आप भी कच्चे केले की डिशेस चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए वीडियो प्रिपेयर करके ज़रूर शेयर करूँगी। साथ ही ये कच्चा केला पाचन को भी दुरुस्त रखता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन्स और एंजाइम मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करते हैं। कच्चे केले को आप अगर चिप्स, सलाद या भरता या स्नैक्स के रूप में खाते हैं तो आपको ब्लोटिंग, अपच, गैस, पेट का अल्सर, कब्ज आदि समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। कच्चा केला भी फाइबर से युक्त होता है जो वजन घटाने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा यदि डायरिया की समस्या है तो कच्चा केला खाने से इस समस्या में भी काफ़ी आराम मिलता है। साथ ही जी मितलाना, थकान, उल्टी आदि लक्षणों को भी ये कम करता है और स्वस्थ रखने में हमारी मदद करता है। तो साथियों, ये था पका केला और कच्चा केला खाने के कुछ फायदे। दोस्तों, अक्सर हमने ये सुना होता है और हमें ये पता होता है, जानते हैं कि केला खाने से हमें काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं, लेकिन आज इस वीडियो के माध्यम से मैंने ये बताने का प्रयास किया है कि हमें वो किस-किस तरीके से फ़ायदा करता है। तो अगर आप ये फ़ायदे लेना चाहते हैं तो एटलीस्ट पर डे दो केले का सेवन ज़रूर करें आप, और अगर आप इसे कंटिन्यू में रखते हैं तो आपको हेल्थ बेनिफिट ज़रूर मिलेंगे। पर अगर आप ओकेजनली केला खाते हैं तो इसके उतने फ़ायदे नहीं मिल पाएंगे जितना कि मिल सकते हैं। तो अपने डाइट में रोज़ दो केला ज़रूर शामिल करें और हो सके तो कच्चे केले को सलाद के रूप में ज़रूर खाएं। सुबह खाएं या उसकी सब्जी खाएं, जिस तरीके से भी आप खा सकते हो कच्चे केले का सेवन ज़रूर करें और ऐसे ही हेल्थ बेनिफिट लें। दोस्तों, मेरा ये उद्देश्य है कि मेरे द्वारा बताई गई छोटी-छोटी जानकारी जिसे आप अपने लाइफ में भी लागू करें, उसे अपनाएं। ये नहीं कि केवल आप मेरा वीडियो देखें और स्क्रॉल करके आगे बढ़ जाएं। अगर आप इन चीज़ों को अपनाएंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा और मेरा ये उद्देश्य है कि मेरा ये जो यूट्यूब का जो परिवार है वो काफ़ी हेल्दी रहे, स्वस्थ रहे और हमेशा इसी तरीके से मेरे साथ में बना रहे। तो साथियों, मिलते हैं एक नई हेल्दी प्रोडक्ट की जानकारी के साथ में। तब तक आप स्वस्थ रहें, मुस्कुराते रहें।